आजकल नवीन बाबू के सभी सुबचिन तक बहुत चिन्ता में है वो ये देखकर बहुत परिशान है कि पिछले एक साल में अचानक नवीन बाबू की तबियत इतनी कैसे बिगड़ गई बर्सों से नवीन बाबू के करीबी रहे लोग अब जब मुझसे मिलते हैं तो जरूर नवीन बाबू की तबियत की चर्चा करते हैं वो बताते हैं कि नवीन बाबू अब खुद से कुछ कर नहीं पा रहे हैं अर्से तक नवीन बाबू के करीबी रहे लोगों का मानना है कि उनकी तबियत बिगड़ने के पीछे कोई साजिस भी हो सकती है सवाल ये कि नवीन बाबू की तबियत खराब होने के पीछे क्या कोई शर्यंत्र है क्या ये उडिसा के लोगों को जानने का अधिकार है कहीं इसमें उस लोबी का तो हाथ नहीं है नवीन बाबू के नाम पर परदे के पीछे उडिसा में सत्ता भोग रहे है इस रहस्य से परदा उठना जरूरी है उठना चाहिए ना परदा उठना चाहिए ना परदा उठना चाहिए ना इसका परदा उठना चाहिए इसकी जाच आवश्यक है इसलिए दस जुन के बाद उडिसा में भाजप सरकार का विजय होने के बाद हमारी सरकार उडिसा की भाजपा सरकार एक स्पेशल कमिटी का गठन करेगी और ये जाच करेगी कि अचानक नवीन बाबु की तबियत क्यों गिरती जा रही है उनकी तबियत के साथ ये क्या हो रहा है सारे तच्चे खोच करके निकाले जाएंगे साथियों उडिसा के पास पानी है आदिवातिक छेत्रों से होकर पानी बहता है लेकिन आपको सुचाई की सुविदान नहीं मिलती बीजेडी सरकार ने पचीश सालों में सीचाई के लिए यहां कोई बड़ा काम नहीं किया केंद्र में भी ऐसी सरकारे रही है जिन्होंने सीचाई के प्रोजेक लटकाए अटकाए और बटकाए ही है ये सुमर्णा रेखा प्रोजेक 1970 से लटका हुआ था 1970 से आपने मोदी को सेवा करने का मोका दिया तक्रिशी सिंचाई योजना बनाई और उडिसा के आट बड़े प्रोजेक पर काम शुरू किया इन में से पांच पूरे भी हो चुके है डबल इंजिन सरकार यहां सिंचाई के कारियों को भी तेजी से पुरा कराएगी साथियों ये मोदी सरकारी है जिसने बादाम पाहाड छेत्रबें सो साल बाद एक्सप्रेस ट्रेनों का संचालन सुरू किया लेकिन यहां बीजेडी सरकार रेल प्रोजेस को आगे नहीं बढ़ने दे रही है बाजपा सरकार बनते ही यहां रेल कनेक्टिविटी और ससक्त होगी बाई और बेहनों आने वाला समय ओडिस्ता का समय है आने वाला समय पूर्वी भारत का समय है आपको भाजपा के सभी साथिवों को हमारे जितने भी एमेले के उमेदवार है उन सब को जीता कर सारे कमल आपको भूमनेश्वर भेजना इसलिए मैं आसिरवाद मांगने आया हूँ मैं सभी हमारे एमेले के उमेदवारों को रिक्वेस करूँगा आगे आजाए जो एमेले के उमेदवार है वो एकदम आगे आजाए MLA के उमिद्वार आगे आजाए मयूर्भन से हमारे साथी नब चरण माजी जी को भी record वोटों से जिता कर दिल्ली भेजना है मैं एक मिनिट इन सब के बीच जा करके फोटों निकाल करके फिर अपना भाशन करता हूँ ऐम इसे परतिश्य को डिसव्फर में इसायाए मारी है व्हारे फख़सर्ड़ न इसे घृद्ध और हूआगे हूँ लुए कर दो जब दो, थो जातो, कर दो, पिजा जो, पैब कर दो, जो, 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 है,